हेलो फ्रेंड्स, आज की ये video Indian National Congress sessions की पार्ट फोर वीडियो है। पिछली तीन videos में हमने 1885 से 1925 तक के सभी Sessions को कवर कर लिया था और अब शुरुआत करेंगे Indian National Congress सेशन 1926 से, जो कि गुवाहाटी में हुआ। उसी साल अप्रैल में नए वाइसरॉय लॉर्ड इरविन भारत में आ गए। इस साल पब्लिक सर्विस कमीशन को इस्टेब्लिश किया गया था, जिसका काम था इंडिया में सिविल सर्वेंट्स को भर्ती करना। 1926 गुवाहाटी सेशन की दो खास बातें हैं। पहली बात ये कि ये पहला सेशन था जो कि इंडिया के नॉर्थ ईस्ट रीजन में हो रहा था, और दूसरी खास बात ये कि यहाँ पर पहली बार पूरा का पूरा पंडाल, लोगों के रहने का अरेंजमेंट, सब कुछ खादी के टेंट्स में किया गया था। एक्चुअली पिछली videos में भी हमने डिस्कस किया था कि गांधी जी जब से कांग्रेस ज्वाइन किए थे तब से खादी के ऊपर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस दिया जा रहा था। इनफैक्ट 1921 में भी पहली बार टेंट्स खादी में ही लगाए गए थे। बट 1926 सेशन की खास बात यह है कि यहाँ पर तो पूरा का पूरा अरेंजमेंट ही खादी में कर दिया गया था। इनफैक्ट कहा गया कि डेलीगेट्स को भी खादी के कपड़े ही पहनकर आना होगा। इसके बाद नेक्स्ट सेशन हुआ 1927 में, जो कि मद्रास में हुआ। इस साल ब्रिटिश गवर्नमेंट ने साइमन कमीशन को अपॉइंट किया था, जिसमें एक भी भारतीय सदस्य नहीं था। इसीलिए कांग्रेस ने साइमन कमीशन को बॉयकॉट करने के लिए रेजोल्यूशन पास किया। कहा कि हम साइमन कमीशन को हर स्टेज पर और हर फॉर्म में बॉयकॉट करेंगे। इसके अलावा किसी भी फॉरेन कंट्रीज़ में इंडियन ट्रूप्स को भेजे जाने पर Indian National Congress ने आपत्ति जताई और इसके अगेंस्ट रेजोल्यूशन पास कर दिया। साथ ही साथ इन्होंने प्रपोज किया कि सिंध को बॉम्बे से अलग कर देना चाहिए। इसके अगले साल 1928 में साइमन कमीशन इंडिया आ चुका था। जगह-जगह इसका विरोध किया गया और ऐसे ही एक विरोध प्रदर्शन में लाला लाजपत राय बुरी तरह से घायल हो गए और इन इंजरीज के कारण उनकी डेथ हो गई। साइमन कमीशन के विरोध को देखते हुए ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इंडियंस को एक प्रपोजल दिया। उन्होंने कहा कि ठीक है, अगर आप लोग भी एक कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स प्रपोज करना चाहते हैं तो ब्रिटिश गवर्नमेंट साइमन कमीशन के साथ-साथ आपकी दी हुई रिपोर्ट्स पर भी विचार करेगी। ऐसे में मोतीलाल नेहरू के नेतृत्व में नेहरू रिपोर्ट तैयार की गई और इस साल यानी 1928 में मोतीलाल नेहरू को ही प्रेसिडेंट चुना गया और इस सेशन में नेहरू रिपोर्ट की रिकमेंडेशन को एक्सेप्ट कर लिया गया, जिसमें डोमिनियन स्टेटस की मांग की गई थी विद इन टू ईयर्स। इसी सेशन में ऑल इंडिया यूथ कांग्रेस को भी फॉर्म किया गया। इस साल एक बड़ा इवेंट और भी हुआ था और वो था बारडोली सत्याग्रह, जिसमें ब्रिटिश सरकार को सरदार वल्लभ भाई पटेल के सामने झुकना पड़ा था और उनकी डिमांड्स माननी पड़ी थी। नेक्स्ट ईयर यानी 1929 में सेशन लाहौर में हुआ। यहाँ पर प्रेसिडेंट थे जवाहरलाल नेहरू। ये वो पहला सेशन था जहाँ पर किसी व्यक्ति को बिना इलेक्शन के कांग्रेस प्रेसिडेंट चुन लिया गया था। कहा जाता है कि मोतीलाल नेहरू के इन्फ्लुएंस में जवाहरलाल नेहरू को यहाँ पर प्रेसिडेंट चुना गया था।
इस साल ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एजुकेशन से रिलेटेड जो कमेटी अपॉइंट की थी, हार्टो कमेटी, उसने अपनी रिपोर्ट सबमिट कर दी थी। इसके अलावा जिन्ना ने अपने 14 पॉइंट्स ब्रिटिश गवर्नमेंट को भेज दिए थे। बट इन सब चीज़ों से ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर इस सेशन में कुछ हुआ तो वो ये था कि यहाँ पर पूर्ण स्वराज रेजोल्यूशन पास किया गया था। अभी 1928 सेशन में ही हमने देखा कि कांग्रेस डोमिनियन स्टेटस की मांग कर रही थी और जस्ट एक साल में कांग्रेस ने अपनी मांग डोमिनियन स्टेटस से बदलकर पूर्ण स्वराज यानी कंप्लीट इंडिपेंडेंस कर दी। तो ये इस सेशन की सबसे खास बात है। और यहाँ पर कहा गया कि अब से हर साल 26 जनवरी को हम इंडिपेंडेंस डे की तरह सेलिब्रेट करेंगे और अगर ब्रिटिश गवर्नमेंट हमारी कंप्लीट इंडिपेंडेंस की डिमांड नहीं मानती है तो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरू किया जाएगा। इस साल एक इंपॉर्टेंट इवेंट ये भी था कि यहाँ पर मदर टेरेसा भारत में आ चुकी थी। अगले साल यानी 1930 में कोई कांग्रेस सेशन नहीं हुआ था। रीज़न था कि कांग्रेस ने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरू कर दिया था और सारे के सारे लीडर्स जेल में थे। हमने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट वाली वीडियो में देखा था कि डांडी पहुंचने के बाद मार्च धरासना तक भी की गई थी। इस साल फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस भी हुई थी, बट कांग्रेस लीडर्स ने उसे बॉयकॉट कर दिया क्योंकि ये तो पॉसिबल नहीं था कि एक तरफ तो आप सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट कर रहे हो और दूसरी तरफ गवर्नमेंट के साथ नेगोशिएशंस। इस साल दो और इम्पॉर्टेंट इवेंट्स हुए थे, इलाहाबाद एड्रेस और Chittagong armoury raid. Next year session हुआ कराची में। यहाँ पर प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए वल्लभ भाई पटेल। सेशन से पहले ही गांधी जी जेल से छूट चुके थे और उस समय के वायसरॉय लॉर्ड इरविन के साथ उनके नेगोशिएशन चल रहे थे। लॉर्ड इरविन चाहते थे कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को बंद कर दिया जाए और इसके लिए वो गांधी जी के साथ नेगोशिएशंस कर रहे थे। अल्टीमेटली गांधी जी और लॉर्ड इरविन के बीच में पैक्ट साइन हुआ, जिसे गांधी इरविन पैक्ट कहा जाता है। इस तरह सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट भी एंड हो गया। कांग्रेस ने इस सेशन में गांधी इरविन पैक्ट को एंडोर्स किया। इसे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की जीत के रूप में देखा गया और क्योंकि ये सेशन मार्च में हुआ तो गांधी जी को नॉमिनेट किया गया कि इस साल के अंत में जो सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होगी उसमें गांधी जी कांग्रेस को रिप्रेजेंट करेंगे। इसी साल भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को ब्रिटिश गवर्नमेंट ने फांसी पर चढ़ा दिया। तो कांग्रेस के इस सेशन में कांग्रेस ने भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु की ब्रेवरी और सेक्रीफाइस की प्रशंसा करते हुए कहा कि हम किसी भी तरह के पॉलिटिकल वायलेंस को फेवर नहीं कर सकते। इसके अलावा इसी सेशन में कराची रेजोल्यूशन पास किया गया, जहां पर fundamental rights, national economic progress, principle of adult franchise वगैरह पर कांग्रेस ने अपनी पॉलिसीज़ डिक्लेयर की। इस सेशन के अगले ही महीने अप्रैल 1931 में नए वाइसरॉय लॉर्ड विलिंगटन भारत आ गए। इसके बाद नेक्स्ट सेशन 1932 में दिल्ली में ऑर्गेनाइज किया गया। इसी साल के शुरुआत में Gandhi ji second round table conference से निराश होकर लौटे और आते ही उन्होंने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के सेकेंड फेज़ की शुरुआत कर दी।
बट ब्रिटिश गवर्नमेंट इस बार पूरी तरह से तैयार थी। उसने कांग्रेस को एक इलीगल ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर किया और गांधी जी को अरेस्ट करवा लिया। इस साल कांग्रेस सेशन के प्रेसिडेंट मदन मोहन मालवीय को चुना गया था। बट ध्यान दीजिए कि अब ब्रिटिश सरकार की नज़रों में कांग्रेस एक इलीगल ऑर्गेनाइजेशन है, तो मदन मोहन मालवीय को रास्ते में ही अरेस्ट कर लिया गया। इस सेशन में जो डेलीगेट्स पहुंचने वाले थे उन पर भी पुलिस ने अटैक कर दिया, बट फिर भी जैसे तैसे 500 डेलीगेट्स इस सेशन में पहुंच गए। बट इन हालातों में सेशन कैंसिल करना पड़ा, ये सेशन नहीं हो पाया। और क्योंकि कांग्रेस को एक इलीगल ऑर्गेनाइजेशन माना गया था, इसीलिए उसे थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में इनवाइट भी नहीं किया गया था। इसी साल 1932 में कुछ और इम्पोर्टेंट इवेंट्स भी हुए। ब्रिटिश सरकार ने कम्युनल अवार्ड अनाउंस किया। गांधी जी इसके प्रोटेस्ट में अनशन पर बैठ गए और फिर भीमराव अंबेडकर और गांधी जी के बीच यरवाड़ा जेल में पूना पैक्ट साइन हुआ। इसके अगले साल 1933 में सेशन कलकत्ता में हुआ। यहाँ पर मदन मोहन मालवीय को प्रेसिडेंट होना था, बट वो अभी भी जेल में थे, तो नेली सेन गुप्ता को प्रेसिडेंट चुना गया। ये एक ब्रिटिश लेडी थी जिन्होंने जतेंद्र मोहन सेन गुप्ता से शादी कर ली थी। जतेंद्र मोहन सेन गुप्ता बेसिकली गांधी जी के राइट हैंड माने जाते थे और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में उनके साथ थे। नेली सेन गुप्ता भी अपने पति के साथ नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्व थी, तो कांग्रेस में उन्हें भी काफ़ी ज़्यादा सम्मान के साथ देखा जा रहा था। इस साल एक इम्पॉर्टेंट इवेंट ये भी हुआ कि चौधरी रहमत अली ने पाकिस्तान डिक्लेरेशन नाम का एक फेमस पैम्पलेट निकाला था। वर्ड पाकिस्तान पहली बार इसी पैम्पलेट में इस्तेमाल किया गया। ये pamphlets third round table conference में भी सर्कुलेट किए गए थे। नेक्स्ट ईयर सेशन हुआ बॉम्बे में। प्रेसिडेंट थे राजेंद्र प्रसाद। इस साल अप्रैल के महीने में गांधी जी ने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को सस्पेंड कर दिया था। और इस सेशन की खास बात ये थी कि यहाँ पर कांग्रेस के कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ बड़े बदलाव किए गए। इस बार तो कांग्रेस ने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में ही लिखवा दिया कि अगर कांग्रेस का मेंबर बनना है तो खादी ज़रूर पहनना पड़ेगा। और साथ ही साथ यहाँ पर यह भी कहा गया कि कांग्रेस में जितने भी मेंबर्स होंगे उसको अगर 500 से डिवाइड करो तो जो वैल्यू आएगी सिर्फ उतने ही डेलीगेट सेशन में अलाउ किए जाएंगे। कहने का मतलब हर 500 मेंबर पर एक डेलीगेट होगा, यानी एक प्रकार से एक डेलीगेट 500 लोगों को रिप्रेजेंट कर रहा होगा Indian National Congress Sessions में। इसके अगले साल यानी 1935 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 आया, जिसके द्वारा प्रोविंशियल ऑटोनॉमी इंट्रोड्यूस की गई थी। और अब इसके बेस पर इलेक्शंस होने थे, तो कांग्रेस इलेक्शंस की तैयारी में जुटी हुई थी, तो इस साल Indian National Congress सेशन नहीं हो पाया। नेक्स्ट ईयर यानी 1936 में सेशन लखनऊ में था। प्रेसिडेंट चुने गए जवाहरलाल नेहरू। इस साल सिंध को बॉम्बे से अलग कर दिया गया था। हमने देखा था कि 1927 मद्रास सेशन में कांग्रेस ने ये डिमांड की थी सिंध को बॉम्बे से अलग करने की। इनफैक्ट जिन्ना ने भी अपने 14 पॉइंट्स में ये डिमांड रखी थी। तो ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में मान लिया गया था और इसके चलते 1936 में जाकर ये सेपरेशन हो पाया। यहाँ पर इस सेशन में इन्होंने सोशलिस्ट आइडियाज़ को प्रमोट किया।
इसके बाद नेक्स्ट सेशन हुआ 1937 में। यहाँ पर भी जवाहरलाल नेहरू ही प्रेसिडेंट चुने गए। इस सेशन की खास बात ये थी कि ये पहला सेशन था जो कि गांव में हुआ। कौन से गांव में? फैज़पुर में। फैज़पुर महाराष्ट्र में है। ये कांग्रेस का फिफ्टियथ सेशन था और इस साल कांग्रेस ने प्रोविंशियल इलेक्शंस में बड़ी जीत दर्ज की थी। 11 में से 8 प्रोविंसेस में अपनी सरकार बना ली थी और इन इलेक्शंस में एक बात साफ हो गई थी कि मुस्लिम लीग इंडियन मुस्लिम्स को रिप्रेजेंट नहीं करती है, क्योंकि इन इलेक्शंस में मुस्लिम मेजॉरिटी एरियाज़ में भी मुस्लिम लीग का प्रदर्शन बहुत ही ख़राब था। इस साल एक इम्पॉर्टेंट चीज़ ये भी हुई कि बर्मा और एडन को इंडिया से अलग कर दिया गया था और ये भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत ही किया जा रहा था। तो इस वीडियो में हम लोगों ने 1926 से 1937 तक की सभी कांग्रेस Sessions को कवर कर लिया है। इंडिया की हिस्ट्री और INDIAN POLITY को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.